हेलो बच्चों वेलकम टुडेज एडिशन आज हम लोग सॉल्फ कर रहे है आरे सगरवाल का लेटेस्ट एडिशन आफ नूर कॉंपोसित मैथमेटिक्स फर क्लास 4 आज का एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 62 जो की चैप्टर 18 यानी टाइम के पार्ट है तो बच्चों आप जा वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कर लें किसी चैनल में हम लोग हर एक एक्सरसाइज का सॉल्यूशन आपको लिए अफ्लोट करने वाले है सो वीडियो को लाइक शाय करना ना भूले है और आपको कमेंट जरूर दे ठीक है तो हम लोग स्टार्ट कर ले एक्सराइज 62 क्वेशन 1 से जो की टाइम का चैप्टर है इसमें fill in the blanks, इसमें blanks fill करना है, at 8 o'clock, 1 has been done, 8 hour hand है, 12 minute hand is, so what is the time, it is 8 o'clock, right, 6 is the hour hand and minute hand is at 12, so minute hand 12 में है, right, तो हज इसको 6 o'clock हो जाएगा similarly 11 hours, so 11 o'clock हो जाएगा, बज रहा है, 7, minute hand 12 में है, so 7 o'clock हो जाएगा, 12 and 12 है, so 12 o'clock, ठीक है, a.m. p.m. का भी हम लोग नहीं कर रहा है, 12 o'clock, next हम लोग आ जाते है, question number 2 में, so look at the figure and write down the time shown, right, तो 1st जो time दिखा रहा है, that is 9 बज रहा है, तो इसको हम लोग 9 hours and colon देके minutes लिखते है, ठीक है, और 2 different ways, the second इसमें हम लोग लिख सकते है, 9 o'clock, ठीक है, right, similarly देखे, question number B, इसमें 6 बज के 6 बज के 10 बज के 10 minute हो रहा है, तो इसमें हम लोग करेंगे 6 hours, colon देके minutes से 10, second way में हम लोग इसको लिख सकते है, 10 minutes past 6, ठीक है, 6 बज के 10 minute हो गया, number C में आते है, 8 बज के 20 minute हो गया, तो इसको 8 hours and 20 minutes हम लोग लिख सकते है, और second way में हम लोग लिखेंगे, 20 minutes past 8, ठीक है, clear, right, next हम लोग आते है, question number D में, तो इसमें देके यह time जो है, 2 से 3 के बीच है, तो यह हो जाएगा, 2 hours and 35 minutes, इसमें हम लोग लिख सकते है, 35 minutes past 2, या, 1, 2, 3, 4, 5, 25 minutes to 3, से भी लिख सकते है, right, question E है, यह के 12 or 10 के बीच है, 1 के बीच है, तो इसमें है, 12 hours and 40 minutes, इसमें हम लोग लिख सकते है, 40 minutes past 12, चीक है, number F, 5 and 6 के बीच है, तो हम लोग लिख सकते है, 5 hours, minutes and 50, यानि 10 पर है, तो 50 minutes, तो हम लोग लिख सकते है, 50 minutes past 5, या, 10 minutes to 6, आईसे भी लिख सकते है, ठीक है, next हम लोग आ जाते है, number G में, number G में लिखे, 4 and 5 के बीच है, तो यह 4 hours हो गया, minutes and 6 में है, तो 30 minutes, 4 hours, 30 minutes, ठीक है, 30 minutes past 4 को हम लोग लिखेंगे, half past 4, ठीक है, number H हो गया, number H लिखें, number H है, hours and कहाँ पर है, 12 और 1 के बीच यह 12 hours हो गया, minutes and 3 में है, 15 minutes, तो 12 hours 15 minutes, तो 15 minutes past 12, 15 minutes past जैसे ही होता है, आम लोग लिखेंगे, quarter, quarter past 12, ठीक है, next, आई में आजाते है, 10 और 11 के बीच है, आवर हैं, तो यह हो गया, 10 hours, minutes and 9, यानि 45 minutes है, तो 10 hours 45, तो इसमें हम लिखेंगे, 45 minutes past 10, यह हम लोग 15 minutes मतलब 1 quarter, यह लिखेंगे, quarter 2, 11, 2 मतलब और बचा हूँए, नमबर जे, नमबर जे रिखे, 9 और 10 के बीच है, तो इसमें नमबर जे रिखे, 9 और 10 के बीच में है, तो इसमें तो इसमें है, 22, 9 hours 22 minutes हो गया, 22 minutes past 9, तेक है, गटे कि अंबर के is ? अ मिन इसमेड़ सोई गया, और आटे के एटी 11, ठीक है, number L, L एकिये, 4 and 5 के बीच है, तो this is 4 hours, कितना minutes है, 8 cross हो गया, so this is 83, 3 में आ गया है, 3 minutes or extra, 8 मतला 40 minutes and 3, so 43 minutes, 4 hour 43 minutes, so आमने लेकांगे, 43 minutes past 4, ठीक है, ठीक है, right, next हम लोग आजाते है, question number 3 में, question 3 देखे, क्या है, look at the figure and write down the time in 3 different ways, right, so 3 different ways इसमें हम लोग लिख सकते है, first, जो timing है, देखे, इसमें है, 1 और 2 के बीच है, तो 1 hours हो गया, time is 40 minutes, तो 1 hour 40 minutes, ठीक है, तो 1st method हो गया, 1 colon 40, next method हम लोग लिख सकते है, 40 minutes, 40 minutes past 1, या कितना minute next hour होने में है, 20 minutes, हम लोग लिख सकते है, 20 minutes, 2, 2, ठीक है, बी में आ जाते है, hours and 4 में है, और 4 अभी नहीं हुआ है, 3 and 4, 4 होने बाला है, so 3 hours हो गया and 55 minutes, right, तो 3 minutes and ये 55 से थोड़ा just 1 minute down है, तो 3 minutes 54, 3 hours 54 minutes, right, तो इसमें हम लोग लिख सकते है, 54 minutes past 3, कितना बचा हुए है, 5 and 1, 6, तो 6 minutes to next hour है, 4, 6 minutes to 4, ठीक है, नमबर C देखते है, नमबर C देखे है, 6 and 7 के बीच है, 6 hours, कितना minutes हो गया, 9 पार हो गया, मतला 45, another 3 हो गया, तो 43, 2 के बीच है, 6 hours, 47, ठीक है, 2 places देख रहा है, तो 6 hours, 47 minutes देख रहा है, तो आम लोग लिख देखे है, 47 minutes past 6, ठीक है, या कितना बचा हुए है, 10 minutes हो गया, another 3 है, so 13 minutes to next hour is 7, 13 minutes to 7, ठीक है, ठीक है, clear, next हम लोग आगा, question 3D का, तो 3D देखे, इसमें 5 और 6 के बीच है, तो hour is 5 hours, कितना minutes है, 36, ठीक है, 5 hours, 36 minutes हो गया, हम दो लिख सकते 36 minutes past 5 या कितना बचा हुआ है 1, 2, 3, 4 यानि 20 and 4 24 minute to 6 next hour is 6 ठीका नमबर यह देखते 12 और 1 के बीचा है ताइम इस 1 hours राइट, sorry 12 और 1 के बीचा है तो इसको 12 होगा 12 hours और कितना ताइम होगा 45 राइट, 12, 45 12 hours, 45 minutes अम दो इसकते 45 minutes past 12 अनादर मेथद गया है कितना मिन्ट बचा हुआ है 15 minutes, 15 minutes यानि 1 quarter, so quarter sorry quarter 2 next hour is 1 quarter to 1, ठीका number F 9 और 10 के बीच है तो आवर है 9 कितना टाइम है it is 55 के आसपास है ठीक है so 55, 57 so 55 आप दीए 9 hours 55 ठीक है तो 9 hours 55 हम लोग लिख सकते है या इसमें मेरा 55 minutes past 9 ठीक है या हम लोग लिख सकते है 5 minutes to 10 ठीक है ठीक है clear 5 minutes to 10 ठीक है next हम लोग आजाते है portion number 4 में time दिया हुआ है an hour hand is drawn draw the minutes hand to show the correct time ठीक है तो time दिया हुआ है 3 hours 25 so minute hand कहा है 25 यानि 5 पे आएगा 20 minutes past 1 1 के बाद है तो इसमें minute hand 4 में आएगा 20 minutes ठीक है 5, 4 is a 20 हर एक 5 minutes में 4 into 5 is 20 ठीक है 17 minutes past 9 9 से जादा होगा 17 मतलब कहा है यहां तक होगा 15 15 के बाद 17 ठीक है तो थोड़ा 2 places इधर रहेगा D में आते 25 minutes 2, 6 6 होने में 25 मिनिट से बचा है तो 5, 5, 10, 15, 20, 25 यहां पे रहेगा ठीक है Next 8 minutes to 9 9 होने में और 8 मिनिट से बचा है मतलब 5, 6, 7, 8 तो somewhere around यह रहेगा ठीक है 8 minutes Number F quarter to 4 quarter means 15 minutes 15 minutes बचा है 4 से तो this hour hand minutes and ऐसे रहेगा 9 में रहेगा ठीक है Right Next हम लोग आ जाता है Number G में तो Number G है quarter past 10 10 होके quarter होगा मतलब 15 minutes past होगा तो यह 3 में रहेगा point करेगा ठीक है Half past 11 11 से half यानि 30 minutes past होगया 30 minutes मतलब 5, 6, 30 तो यह 6 में point करेगा minute hand ठीक है 9 minutes to 12 12 होने में 9 minutes बचा है Number 5 Write the following times in figures Next हम लो question 5A कर रहे तो 5A है Falling time in figures लिखना है तो 5 o'clock 5 colon 00 ठीक है 5B देखे 25 minutes past 7 तो 7 hours होगया इसके बाद 25 होगया C C देखे 38 minutes past 11 मतलब 11 hours होगया 38 minutes विससे जादा होगया ठीक है Number D Quarter past 4 4 hours होगया 15 minutes उससे जादा होगया E Half past 9 मतलब 9 होगया उससे 30 minutes जादा होगया ठीक है F F देखे 10 minutes to 6 ठीक है 10 minutes to 6 मतलब 6 अभी हुआ नहीं है तो यह 5 hours है 10 minutes बचा होगया मतलब 5 के बाद कितना complete होगया 60 minus 10 होगया 50 5 hours 50 minutes ठीक है Clear यह धान दीजेगा Number G 23 minutes 2-2 2-2 मतलब Same type of अभी 2 नहीं होगया Last hour is 1 23 minutes बचा होगया मतलब 60 minus 23 करना पहगया ठीक है So this will be 5 7 37 minutes पाद होगया So 1 hours 37 minutes ठीक है Number H Quarter 2-7 Quarter 2-7 मतलब 7 नहीं होगया तो कितना होगया 6 Quarter मतलब 15 minutes बचा होगया तो हमको क्या करना है 60 minus 15 करना है 5 5-4 6 hours 45 minutes बचा होगया ठीक है Clear Right Next question is question 6 तो question 6 देखे इसमें हमनों थोड़ा लिख पर लाता है Okay 40 minutes past 5 तो इसमें क्या लिखना है How many minutes to 6 मतलब 5 पास होगया है 40 minutes होगया है 6 होने में कितना टाइम बचा है So I will have 60 minus 40 That means 20 minutes 20 minutes बचा हुआ है 6 होने में 34 minutes past 11 11 से 34 minutes क्रॉस होगया How many minutes to 12 60 से हमको 34 minutes मैनस करना है So कितना minutes और बचा हुआ है 10 यह 5 होगया 10 minus 4 is 6 5 minus 3 is 2 26 minutes मेरा बचा हुआ है 12 होने में 53 minutes past 8 How many minutes to कितना 8 के बचा हो गया मतलब next hour is 9 ठीक है So कितना minutes बचा है 9 होने में 9 होने में बचा है 60 minus 53 already cover हो गया 60 minus 53 is 7 So 7 minutes बचा है 9 होने में Quarter to 7 मतलब 7 नहीं हुआ है 15 minutes बचा है 7 होने में So कितना minutes past हो गया है So last hour था 6 6 के बचा है 15 minutes बचा हुआ है 7 होने में 7 होने में 15 minutes बचा हुआ है So कितना time पास हो गया So remaining 60 minus 15 That is 45 45 minutes cross हो गया है 6 हो के तो 45 minutes past 6 14 minutes to 9 9 होने में 14 minutes बचा है So minutes past कितना हो गया है Last hour था 8 So 8 minutes 8 hours हो गया कितना minutes बचा हो गया है 14 minutes बचा हुआ है 9 होने में So 60 minus 14 करना है So I will have कितना 6 and 4 46 minutes cross हो गया है 8 हो के So 46 minutes past 8 ठीक है Clear So बच्चो इस वस लास्ट कुस्टन आप दे एक्ससाइज अगर आपको अच्छा लगा है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हर एक एक्ससाइज का सुदूशन हम लोग इसी चैनल में दाने वाल है Thank you for watching Hello बच्चो तो आज के इसमें हम लोग बता रहे हैं कि आज क्लास 4 का Mathematics का New Composite Maths का पूरा सलूशन आरे सागरवाल का दिजीज हो चुका है Pupam book से और इसमें पूरा step by step solutions all chapters का किया हुआ है जितना भी shortcuts methods है हम लोग इसमें पूरा बताया है तो इसमें देखिए हैं contents में पूरा 1 से लेके chapter 20 तक का भी पूरा हम लोग solution किये हैं step by step दिया हुआ है पहले इसका exercises दिया हुआ है जिसे आपको पूरा exercise questions मिल जाएगा जो आप खुद भी solve कर सकते है उसके बाद आपका solutions में देखिए पूरा step by step solutions इसमें दिया हुआ है हर एक step कैसे आया है वो भी इसमें दिखाया हुआ है जैसे इसमें आप देखिए इसमें पूरा plus minus हर एक step का solution दिया हुआ है इसमें multiplications का भी हर एक step दिखा हुआ है तो पूरा step by step दिखा हुआ है जो questions से उसको करके rough work में भी कैसा आया है वो भी दिखा हुआ है और visuals में भी आपका drawings करके fractions का जैसे है यहां पे दिखा हुआ है कहा क्या कितना fractions है तो आपको पूरा आसानी होगा हर एक step देखने में divisions यह units का problem से इसको भी दिखा हुआ है इसमें हम कुछ-कुछ page दिखा रहे है जैसे factors and multiples का भी questions दिया हुआ है chapter class 4 का इसमें exercise 19 का हर एक का इसमें ऐसे solutions किया हुआ है और इसमें rough में भी करके दिखा हुआ है इसमें किया हुआ है इस chapter में यह money का chapter दिखा रहा है तो money का chapter में भी देखे हर एक question का इसमें पूरा details में दिया हुआ है rough वक करके भी दिया हुआ है तो आपको एक दम समझने में पूरा clarity रहेगा तो बच्चों इसमें हम लोग कुछ-कुछ pages दिखा रहे है यह पूरा book आपका Amazon में available है लिंक दिया हुआ है description में तो जरूर link में यह आपका book का link है description में भी दिया हुआ है class 5 का भी solutions है उसके साथ-साथ class 4 का भी आप निकल चुका है तो link को भी जाके आप पूरा book देख सकते हैं और अगर आप kindle का member है तो इसमें आप पूरा free में book को पार सकते हैं Thank you